स्टडी आई से जुड़े समस्त साथियों को राजेंद्र राणा का नमस्कार। साथियों, बड़े हर्ष के साथ आप लोगों को बता रहा हूँ कि स्टडी आई का परिवार मात्र 10 दिनों में 100 लोगों का हो गया है। आप इसी प्रकार वीडियोस को देखते रहिए और अपने दोस्तों को इसे शेयर करते रहिए जिनको इसकी आवश्यकता है। साथियों, तो आज अपने विषय पर आते हैं। आज हम अध्ययन करेंगे भारतीय संविधान के स्रोतों का। भारतीय संविधान के स्रोत न केवल भारतीय साथियों, भारतीय संविधान को उधारी का झोला भी कहा जाता है, जो कि मेरे ख्याल से कहना गलत है, क्योंकि भारतीय संविधान ने विभिन्न राष्ट्रों के संविधान के कई विशेषताओं को लिया है, पर इसका अर्थ यह नहीं होता कि भारतीय संविधान भारतीय संविधान को उधारी का झोला कहा जाए। फिर भी अध्ययन के मद्देनज़र भारतीय संविधान के स्रोतों में सर्वप्रथम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट यानी कि भारत शासन अधिनियम 1935 का महत्वपूर्ण योगदान है और संविधान का लगभग 70 से 75 प्रतिशत भाग इसी अधिनियम से लिया गया है। भारतीय संविधान के अन्य स्रोतों में संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान, ब्रिटेन के संविधान, कनाडा के संविधान, आयरलैंड के संविधान, जर्मनी के संविधान, ऑस्ट्रेलिया, फ्रेंच, सोवियत रूस, साउथ अफ्रीका व जापानीज के संविधान के कई विशेषताओं को भारतीय संविधान में लिया गया है। आज हम इन्हीं विशेषताओं का अध्ययन करेंगे और जानेंगे कि भारतीय संविधान में कौन सी विशेषता किस राष्ट्र से ली गई है। तो आइए आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान की जो पहली विशेषता है, जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 यानी कि भारत शासन अधिनियम 1935 से भारतीय संविधान के लगभग 70 से 75 प्रतिशत भाग को लिया गया है। उनमें जो मुख्य विषय हैं वो है फेडरल स्कीम यानी कि संघात्मक व्यवस्था। संघात्मक व्यवस्था जो भारत देश की है, संघात्मक यानी कि भारत राज्यों का संघ होगा, यह कि अनुच्छेद अनुच्छेद एक में ही स्पष्ट किया गया है कि भारत राज्यों का संघ होगा। यह व्यवस्था भारतीय संविधान में ब्रिटेन के सॉरी यह व्यवस्था भारतीय संविधान में भारत शासन अधिनियम 1935 से ली गई है। इसके अतिरिक्त ऑफिस ऑफ गवर्नर यानी कि जो राज्यपाल का पद है वह भी भारतीय संविधान में भारत शासन अधिनियम 1935 के तहत लिया गया है। तीसरा है न्यायपालिका यानी कि जुडिशरी। न्यायपालिका की जो स्थिति है भारत में उसको भी भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है। नेक्स्ट, लोक सेवा आयोग, पब्लिक सर्विस सर्विस कमीशन, इसको भी भारत शासन अधिनियम से लिया गया है। नेक्स्ट, इमरजेंसी प्रोविजंस यानी कि जो आपातकालीन व्यवस्था है अनुच्छेद तीन सौ बावन से 360 तक, उस व्यवस्था को भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है। दूसरा, यूएस कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से कौन-कौन सी विशेषताओं को लिया गया है। इसमें पहला है फंडामेंटल राइट्स यानी कि मौलिक अधिकार। भारतीय संविधान के भाग तीन में अनुच्छेद 12 से लेकर 35 तक इसका वर्णन किया गया है और इसमें भारतीय नागरिकों को व विदेशी नागरिकों को भी कई प्रकार के अधिकार भारतीय संविधान के द्वारा दिए गए हैं। दूसरा है इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी यानी कि न्यायपालिका की स्वतंत्रता। न्यायपालिका की स्वतंत्रता अर्थात न्यायपालिका कार्यपालिका व व्यवस्थापिका के बंधन से मुक्त होगी और स्वतंत्र रूप से कार्य करेगी, इसे न्यायपालिका की स्वतंत्रता कहते हैं। यह भी संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। तीसरा है जुडिशल रिव्यू यानी कि न्यायिक पुनरावलोकन। न्यायिक पुनरावलोकन की व्यवस्था वह व्यवस्था होती है जिसमें न्यायालय को व्यवस्थापिका व कार्यपालिका के द्वारा निर्मित कानूनों का या कानूनों की समीक्षा करने का अधिकार होता है। Next, impeachment of the president यानी कि राष्ट्रपति के पद को हटाने की जो प्रक्रिया है जिसे कि महाभियोग कहा जाता है, यह व्यवस्था भी भारतीय संविधान में संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से ली गई है। Next, removal of supreme court and high court जजेस and post of vice president अर्थात सुप्रीम कोर्ट के जज जजों को हटाने व हाई कोर्ट के जजों जिन्हें कि उच्च और सर्वोच्च न्यायालय कहते हैं, इनके जजों को हटाने की प्रक्रिया को भी संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। इसके अतिरिक्त उपराष्ट्रपति के पद को भी संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अब है ब्रिटेन के संविधान से हमने क्या-क्या व्यवस्थाओं को लिया है। पहला है पार्लियामेंट्री गवर्नमेंट, जिसे कहते हैं संसदात्मक सरकार। संसदात्मक सरकार वह सरकार होती है जहाँ की संसदात्मक सरकार वह सरकार होती है जहाँ की वास्तविक व नाममात्र की दो प्रकार की कार्यपालिकाएँ देखने को मिलती है। इसके विपरीत दूसरी प्रकार की जो सरकार होती है उसे अध्यक्षात्मक सरकार कहते हैं, जो कि हम ब्रिटेन में देखते हैं। वहाँ जो वहाँ का राष्ट्रपति होता है उसे ही कार्यपालिका का सर्वोच्च कहा जाता है और वह स्वतंत्र रूप से निर्णय लेता है। किंतु भारत में या यूँ कहें संसदात्मक सरकारों में दो प्रकार की कार्यपालिका हमें देखने को मिलती है, एक वास्तविक और एक नाम मात्र की। वास्तविक कार्यपालिका वह होती है जो वास्तव में कार्यों का निर्वहन करती है और नाम मात्र की कार्यपालिका वह होती है जो कि जिसके नाम से काम को किया जाता है किंतु वास्तव में वो काम नहीं करता है। जैसे कि भारत में राष्ट्रपति के नाम से समस्त कार्यों को किया जाता है किंतु वास्तव में इन समस्त कार्यों को प्रधानमंत्री और उसकी मंत्रिपरिषद करती है। दूसरा है रूल ऑफ लॉ, यानी कि कानून का शासन। अर्थात भारतीय संविधान के द्वारा जो भी कानून निर्मित किया जाएगा वह भारतीय संविधान में जो व्यवस्था की गई है उसके तहत ही कानून का निर्माण किया जाएगा। वह कानून अगर मौलिक मौलिक वह कानून किसी भी रूप में मौलिक अधिकारों का हनन ना करे, अगर ऐसी स्थिति में अगर वह कानून मौलिक अधिकारों का हनन करता है तो ऐसी स्थिति में उन कानूनों को नगण्य माना जाएगा। तीसरा है सिंगल सिटीजनशिप, यानी कि एकल नागरिकता। एकल नागरिकता की व्यवस्था भी भारतीय संविधान में ब्रिटिश संविधान से ली गई है। अर्थात भारत में जो अट्ठाईस पृथक राज्य हैं उनको भी सिर्फ एक ही नागरिकता लेनी होती है, वह है भारत की नागरिकता। उन राज्यों के व्यक्ति पृथक से उन राज्यों की नागरिकता नहीं रखते हैं, जबकि अमेरिका में ऐसी व्यवस्था है। अगला है कैबिनेट सिस्टम, यानी कि मंत्रिपरिषदीय व्यवस्था। नेक्स्ट है रिट। रिट जो कि भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों के में वर्णित की गई है और अनुच्छेद बत्तीस में इसका वर्णन है। इसके तहत अगर किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो वह अनुच्छेद बत्तीस के तहत सर्वोच्च न्यायालय में जा सकता है और आर्टिकल या अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालयों में इन रिटों के माध्यम से जा सकता है और न्यायपालिका इन रिटों रिटों के माध्यम से ही जिस व्यक्ति या संस्था के मौलिक अधिकारों का हनन हुआ है उन्हें आदेश जारी करती है। नेक्स्ट है बायकैमरलिज्म अर्थात द्विसदनात्मक व्यवस्था। भारत में लोकसभा और राज्यसभा संसद के दो सदन हैं। यह व्यवस्था भी हमने ब्रिटेन से ली है। ब्रिटेन में लॉर्ड सभा और कॉमन सभा नामक दो प्रकार की व्यवस्थापिका के स, या संसद के सदन होते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है कनाडा के संविधान से, अर्थात कनाडा के संविधान से हमने तीन प्रकार की व्यवस्थाओं को लिया है। पहला है federation with a with a strong centre, अर्थात भारत संघात्मक राज्य होगा किंतु इसमें जो संघ है वो ज़्यादा शक्तिशाली है। दूसरा है residuary power in the centre, अर्थात जो
जो अवशिष्ट विषय हैं वह।
समवर्ती सूची के विषय हैं वह केंद्र के पास होते हैं। तीसरा है advisory jurisdiction of the supreme court, यानी कि न्यायपालिका की राष्ट्रपति को जो एडवाइस देने की शक्ति है उसे advisory jurisdiction of the supreme court कहते हैं। इसे भी हमने कनाडियन संविधान से लिया है। उसके पश्चात आयरलैंड के संविधान से हमने क्या-क्या लिया है? सब सर्वप्रथम हमने लिया है directive principle of the state policy, अर्थात राज्य के नीति निदेशक तत्व। राज्य के नीति निदेशक तत्व कई बार एग्जामों में पूछा जाता है कि कौन से संविधान से लिए गए हैं, इसलिए इसे आप विशेष रूप से ध्यान रखें कि यह हमने आयरलैंड के संविधान से लिए हैं। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 36 से लेकर इक्यावन तक इनका वर्णन किया गया है। ये वह निर्देश होते हैं जिनके अनुसार किसी राज्य को अपने देश के नागरिकों के लिए कानून बनाने हेतु निर्देशित किया जाता है। Next, nomination of member to Rajya Sabha, अर्थात जो भारतीय संविधान के राष्ट्रपति को अर्थात भारतीय संविधान के राष्ट्रपति को राज्यसभा में जो 12 मेंबर मनोनीत करने की शक्ति होती है उसे nomination of member to Rajya Sabha कहते हैं। यह व्यवस्था हमने आयरलैंड के संविधान से ली है। तीसरा है method of election of president, अर्थात राष्ट्रपति के निर्वाचन की जो प्रक्रिया है उसे भी हमने आयरलैंड के संविधान से लिया है।
नेक्स्ट हमारे पास आता है जर्मनी के संविधान से। जर्मनी के संविधान से हमने suspension of fundamental right during emergency, यानी कि आपातकाल के दौरान जो मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकारों पर बंधन लगा दिए जाते हैं, इस व्यवस्था को हमने जर्मनी के संविधान से लिया है। यह भी बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट ऑस्ट्रेलिया का संविधान से, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से हमने कॉन्करेंट लिस्ट ली है। कॉन्करेंट लिस्ट समवर्ती सूची को कहते हैं। समवर्ती सूची अर्थात तीन प्रकार की सूचियाँ होती है। पहली राज्य केंद्र सूची, दूसरी राज्य सूची और तीसरी समवर्ती सूची। केंद्र सूची वह सूची होती है जिसमें केंद्र को कानून बनाने का अधिकार होता है। राज्य सूची वह सूची होती है जिसपे राज्यों को कानून बनाने का अधिकार होता है। और समवर्ती सूची वह सूची होती है जिसमें केंद्र और राज्य दोनों को ही कानून बनाने का अधिकार होता है। किंतु अगर इस सूची पर केंद्र और राज्य दोनों ही कानून बनाते हैं तो ऐसी स्थिति पे केंद्र के कानून को ज़्यादा शक्ति प्राप्त होती है। यह व्यवस्था हमने ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली है। नेक्स्ट हमारे पास आता है साउथ अफ्रीका के संविधान से। साउथ अफ्रीका के संविधान से हमने process for amendment the constitution and election of member of Rajya Sabha, यानी कि जो अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन की शक्ति संसद को प्राप्त है, वह व्यवस्था वह राज्यसभा के मेंबरों या राज्यसभा के सदस्यों के जो निर्वाचन की प्रक्रिया है, वह व्यवस्था हमने साउथ अफ्रीका के संविधान से ली है। भारतीय संविधान के स्रोतों में अगला है सोवियत संघ के संविधान। सोवियत संघ के संविधान से हमने fundamental duties and the ideal of justice, social, economic and political in the preamble, अर्थात मौलिक कर्तव्य और भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात की गई है, यह व्यवस्था हमने सोवियत संघ के संविधान से ली है। आपको ध्यान हो कि मौलिक कर्तव्यों को बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा भारतीय संविधान में जोड़ा गया था। उसके पश्चात हमारे पास आता है फ्रांस का संविधान। फ्रांस के संविधान से हमने republic and the ideals of liberty, equality and fraternity in the preamble, अर्थात भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जो गणतंत्र, स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व की बात की गई है, इस व्यवस्था को हमने फ्रांस के संविधान से लिया है।
आपने मुझे सुना, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार पुनः आपसे अपील है कि वीडियो को अपने मित्रों, अपने सगे संबंधियों तक शेयर करें और वीडियो का जो लक्ष्य है कि जिन छात्रों को ऑनलाइन पढ़ाई पढ़ाई के दौरान दिक्कत हो रही है उनको लाभ मिल सके, वह भी शिक्षित ले, शिक्षा ले सके। और कहा भी गया है कि न चौरहार्यम न राज्यहार्यम न भ्रातृभाज्यम न च भारकारी वये कृति वर्धते एव नित्य विद्याधन सर्वधन प्रधानम। अर्थात न चोरों द्वारा चुराया जा सकता है, न राजा द्वारा छीना जा सकता है, न भाइयों में बांटा जा सकता है और ना ही इसका कोई भार होता है। विद्याधन एक ऐसा धन है जो कि बहुत ही हल्का और जिसे जितने अधिक लोगों में बांटा जाए उतना अधिक यह बढ़ता है। तो इसलिए आप लोगों से अपील है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल रंग का बटन है जिस पे सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उस सब्सक्राइब के बटन को दबाएं और बेल के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आपने मुझे सुना, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।